Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे एंड टेक्निकली कुछ ना कुछ नया सीख रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो मेरे प्रीवियस वीडियो से लिंक है, जिस वीडियो के अंदर हम लोगों ने tomcat को इंस्टॉल किया था, सैम्पल एप्लीकेशन को बिल्ड किया था, maven को इंस्टॉल किया था एंड देन सैम्पल एप्लीकेशन को tomcat के ऊपर डिप्लॉय किया था। सो, उस वीडियो के अंदर हमने पाइपलाइन जो थी वो डायरेक्टली कॉपी पेस्ट की थी। सो, अब हम देखेंगे कि उस पाइपलाइन को क्रिएट कैसे करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सो जो भी लोग नए हैं जिन्हें पाइपलाइन क्रिएट करना नहीं आता, वो आज की इस वीडियो से सीखेंगे कैसे पाइपलाइन को क्रिएट करते हैं और बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा और इस पाइपलाइन को हम धीरे-धीरे करके पूरी एंड तक सेम पाइपलाइन क्रिएट करेंगे जो हमने पिछले डेमो के अंदर देखा था। सो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सो मैंने jenkins इंस्टॉल कर लिया है already. So let's log in to Jenkins. Okay, so this is our Jenkins dashboard. तो अभी हमें पाइपलाइन क्रिएट करने के लिए पहले हम एक पाइपलाइन जॉब यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। So go to new item and give your pipeline name as test. You can give any name you can give, and then we can select pipeline and click okay. Okay, so ये हमारा पाइपलाइन का कॉन्फ़िगर सेक्शन होता है। इसमें हमें किसी में भी कोई भी पैरामीटर इनेबल नहीं करना, सिंपली हम पाइपलाइन सेक्शन पे जा सकते हैं। अब लोगों का डाउट ये रहता है कि हम पाइपलाइन क्रिएट तो करें बट स्टार्ट कैसे करें। तो स्टार्ट करने के लिए कुछ नहीं करना, एक सैंपल पाइपलाइन आपको यहीं पे प्रोवाइडेड होती है हेलो वर्ल्ड की। सो आप इस पाइपलाइन को एज अ रेफरेंस ले सकते हैं और इसी पाइपलाइन को आज हम ग्रो करेंगे from starting to end. So pipeline create करने के लिए आप कोई भी एडिटर यूज़ कर सकते हैं, whether it is a Visual Studio Code और कोई भी एडिटर। बट अगर किसी के सिस्टम पे कोई भी एडिटर अवेलेबल नहीं है तो नोटपैड तो अवेलेबल होगा ही। सो, आज हम इसे नोटपैड में ही एडिट करते हैं। तो एक नोटपैड ओपन कर लेते हैं। ओके, अब आपको करना क्या है, सिंपली इस कोड को कॉपी कर लीजिए एंड इस कोड को आप अपने नोटपैड में पेस्ट कर लीजिए। ओके, क्योंकि मैं इस कोड से इसलिए शुरू कर रहा हूँ क्योंकि जो भी jenkins को इंस्टॉल करेगा उसको ये कोड हमेशा अवेलेबल होगा। सो इस कोड को एज अ रेफरेंस लेते हुए हम अपनी पूरी पाइपलाइन को बिल्ड करेंगे। सो, मैंने क्या किया हुआ है कि एक नोटपैड पे सारे के सारे कमांड्स लिख लिए हैं जो कमांड्स हमने उस दिन क्रिएट किए थे, एंड इस कमांड्स को ही हमने अपनी पाइपलाइन के अंदर यूज़ किया था और कंप्लीट पाइपलाइन को बिल्ड किया था। सो पाइपलाइन बेसिकली होता क्या है, अगर आप इसमें देखेंगे तो पाइपलाइन कुछ नहीं होते, स्टेजेस के अंदर स्टेजेस डिफाइन की जाती हैं। सो स्टेजेस के अंदर हम मल्टीपल स्टेज को डिफाइन कर सकते हैं। सो, अभी यहाँ पे एक स्टेज डिफाइन है बट हमारी पाइपलाइन के अंदर I think almost seven eight stages थी। सो हम वही सेवन एट स्टेजेस को क्रिएट करेंगे यहाँ पे। सो, हमारा जो पहला स्टेज था वो स्टेज हमारा चेकआउट कोड था। तो नाम हम किसी भी स्टेज को कैसे देते हैं वो अभी देखते हैं। जैसे यहाँ पे स्टेज और इसके बाद सिंगल कोट में जो भी लिखा है ये बेसिकली उस स्टेज का नाम होता है। तो हम इसे रिमूव करेंगे और अपना चेकआउट कोड यहाँ पे लिख दिया। अब ये हमारा स्टेज का नाम हो गया। अब स्टेप्स के अंदर हमें क्या लिखना है, वहाँ पे एक कॉम्प्लेक्स सा सिंटेक्स मैंने लिखा हुआ था जो हमें इसके लिए यूज़ करना होता है। तो वो सिंटेक्स कैसे मैंने बनाया था, सिंपल होता है आपका। जहाँ पे भी jenkins इंस्टॉल है आप jenkins को सेम यूआरएल को कॉपी कर लीजिए, नए टैब में ओपन करके पेस्ट करेंगे। इसके आगे आपको लिखना है simple pipeline hyphen syntax. Okay, so इससे क्या होगा कि आप इससे पाइपलाइन जनरेटर सेक्शन पे आ जाएंगे। ये पेज jenkins के डॉक्यूमेंटेशन से ही प्रोवाइडेड होता है, सो यहीं से हम अपना कोड जनरेट करेंगे फॉर चेकआउट कोड। सो यहाँ पे आप सैम्पल स्टेप पे जा सकते हैं, इसमें आप checkout from version control select कर सकते हैं। इसके बाद आपको किससे सेलेक्ट करना है, हमारी गिट रिपोजिटरी से हम करना चाहते हैं। हमें रिपोजिटरी का यूआरएल यहाँ पे देना पड़ता है। सो मेरी जो रिपोजिटरी थी मैंने लास्ट टाइम यूज़ करी थी वो ये पर्टिकुलर रिपोजिटरी थी। सो हम कोड सेक्शन पे जाके इस यूआरएल को कॉपी कर लेंगे और इस यूआरएल को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। इसके बाद मेरा ये जो यू रिपोजिटरी है, ये रिपोजिटरी मेरी पब्लिक रिपोजिटरी है, तो मुझे क्रेडेंशियल्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस पर। एंड इसके बाद नेक्स्ट थिंग हमें देखना होता है कि हमारी ब्रांच कौन सी है। सो, मेरी रिपोजिटरी पे जो ब्रांच है वो मेन ब्रांच है और करंटली यहाँ पे हमें जो ब्रांच शो कर रही है वो मास्टर कर रही है, तो हम इस मास्टर को मेन से रिप्लेस कर देंगे। एंड उसके बाद हमें कुछ नहीं करना, हम सिंपली क्लिक करेंगे जनरेट पाइपलाइन पे, स्क्रिप्ट पे। एंड ये जो पोर्शन हमारा आया है बस हमें इसको कॉपी करना है एंड इस पर्टिकुलर पोर्शन को हमें यहाँ पे एज अ कमांड पेस्ट कर देना है। That's it. सो यही वो कोड था जो पिछली बार थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा था कि ये कोड मैंने किस तरह से बनाया, तो इसमें मेरा यूआरएल यहाँ पे आ गया एंड मेरा जो ब्रांच है वो नेम यहाँ पे आ गया। सो, अभी टेस्ट करके देखते हैं कि क्या ये चेकआउट हमारा सक्सेसफुली वर्क कर रहा है या नहीं। सो, इसके लिए हम क्या करेंगे, अपनी पाइपलाइन पे जाएंगे, ओल्ड कोड को हटा देंगे, टेस्ट पे पाइपलाइन पे ओके, आई थिंक ये क्रिएट हो गया है। सो, हम डैशबोर्ड पे जाते हैं, टेस्ट पे जाते हैं एंड कॉन्फ़िगर सेक्शन पे जाते हैं एंड यहाँ से हमारा पाइपलाइन का सेक्शन हमने हटा दिया था। सो, इस पे हमने अपना नया वाला जिसमें हमने चेकआउट कोड डाला था उसको प्लेस कर देते हैं एंड सेव कर देते हैं। ओके, एंड बिल्ड नाउ पे क्लिक करते हैं, चेक करते हैं कि whether checkout code is working और नॉट। सो हमारी फर्स्ट बिल्ड स्टार्ट हो गई है एग्जीक्यूट होना।
And you can see checkout code is successfully done. So यहाँ से हमें ये पता लगेगा कि हमारा जो कोड है, जो हमारा रेपोजिटरी के ऊपर ये सारा का सारा कोड पड़ा हुआ था, इसमें बहुत सारा कोड जो है वो रेलेवेंट है, बहुत सारा नहीं, बट हमारा main relevant tomcat hyphen users dot X M L है, कॉन्टेक्स्ट डॉट एक्स एम एल है एंड एड्रेस बुक है जो मैंने एक दूसरी वेबसाइट से आपको जहाँ पे दिखाया था, वहाँ से टेस्ट केसेस वाला सेक्शन वहाँ नहीं था तो मैंने प्रीवियस बिल्ड को उठा के यहाँ पे पेस्ट कर दिया है एंड हम यहाँ से ही अपनी एप्लीकेशन को बिल्ड करेंगे। सो बेसिकली ये सारा का सारा कोड हमारी मशीन पे जाके क्लोन हो जाता है चेकआउट के अंदर। तो चेक करते हैं, इट इज़ सक्सेसफुल एंड यहीं से हमें पाथ मिलता है कि ये कोड हमारा जाके क्लोन किस पाथ पे हो रहा है। तो आपने देखा running on Jenkins in var lib Jenkins workspace test. Test is basically जो आपने प्रोजेक्ट बनाया था उसका नाम होता है। तो अब इसी लोकेशन पे जाके देखते हैं कि क्या ये सारी की सारी फाइल्स हमारी वहाँ पे अवेलेबल हैं। सो हम अपनी मशीन पे जाएंगे एंड इस पर्टिकुलर पाथ पे सीडी कर लेंगे। ओके, अभी चेक करते हैं कि क्या हमारी फाइल्स अवेलेबल है। यस, हमारा सारा का सारा कोड यहाँ पे अवेलेबल हो गया है। सो, इससे ये पता लगता है कि हमारा पहला जो स्टेज था वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया है। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, जैसे ही हमें कोई नेक्स्ट स्टेज बनानी है तो उस स्टेज के अंदर हम क्या करेंगे, हम सेम स्टेज को कॉपी कर लेंगे। ओके, एंड इसी के नीचे हम यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे। हमें दिस जो हमारे ब्रेसेस हैं इनका ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि हमारे दो braces, one for pipeline one for stages है, तो हमने ये दोनों ब्रेसेस को छोड़ दिया और रेस्ट पूरा का पूरा कोड कॉपी करके हमने पेस्ट कर दिया। अभी हमारी जो अगली स्टेज थी वो स्टेज हमारी थी install Maven build tool. Okay, so हम अपनी स्टेज का नाम यहाँ पे दे देंगे। ओके, सो ये स्टेज हमारी हो गई इंस्टॉल मैवन बिल्ड टूल और इसके केस में हमें चेकआउट नहीं करना तो हम यहाँ से चेकआउट वाले स्टेप को हटा देंगे। और मैंने आपको बोला था कि हमारा जो भी इंस्टॉलेशन है वो लाइनक्स ubuntu मशीन पे हमने किया था, सो अभी भी वही है, इसलिए हमें एस एच कमांड को यूज़ करना पड़ेगा एग्जीक्यूट करने के लिए। सो इस पर्टिकुलर स्टेप के अंदर हमारे पास दो एस एच कमांड हमें यूज़ करने पड़ेंगे। तो कमांड को हम यहाँ से कॉपी करेंगे सिंपली, कॉपी, और इसको अपने पाइपलाइन के एस एच कमांड पे पेस्ट कर देंगे। एंड सिंगल कोट हमें देना होता है, मैंने आपको बताया था, ये सिंटेक्स है। एंड सेकंड कमांड हमारा होता है इस पर्टिकुलर टार को अनटार करने के लिए। सो, हम यहाँ पे जाएंगे एंड इस पर्टिकुलर टार को अनटार करने की कमांड को भी यहाँ paste, oh sorry, okay previous command भी चला गया, कोई नहीं, हम दोबारा से कॉपी कर लेते हैं।
कॉपी कर लिया एंड देन इसको यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। सेकंड कमांड को भी हम फटाफट कॉपी कर लेते हैं, जो बेसिकली अनटार करने की कमांड है, और इस कमांड को भी हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, सो अभी हमारा सेकंड स्टेज भी क्रिएट हो गया। तो अब चेक करते हैं कि क्या ये दोनों स्टेजेस वर्क कर रही हैं या नहीं। तो हम वापस जाएंगे अपने पाइपलाइन में, इसके कॉन्फ़िगर सेक्शन में, और पुरानी वाली पाइपलाइन का जो कोड है हम उस पाइपलाइन के कोड को हटा देंगे और नया कोड रख देंगे। तो अभी हमारा stage one is checkout code और सेकंड स्टेज जो है वो है इंस्टॉल मैवन बिल्ड टूल। तो इसको सेव करते हैं और बिल्ड नाउ पे क्लिक करते चेक करते हैं कि क्या सेकंड स्टेज भी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो रही है या नहीं। यस, सो चेकआउट कोड भी हो गया है and install Maven build tool भी हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो इस तरीके से हमारी दो स्टेजेस जो हैं वो सक्सेसफुली रन कर गई हैं। इसके बाद जो हमारी थर्ड स्टेज होगी हम उसको भी कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे। सो लास्ट के दो ब्रेसेस को छोड़ेंगे because one is for pipeline, one is for stages, and rest code जो है उसको कॉपी करके इन दो ब्रेसेस के ऊपर प्रेस कर देंगे। सो, ये हमने पेस्ट कर दिया। अभी हमारा थर्ड स्टेज क्या था? थर्ड स्टेज हमारा था कंपाइल से करने के लिए। सो, हम यहाँ पे कॉपी करेंगे इसको एंड देन कंपाइल करेंगे, कंपाइल एप्लीकेशन। एंड कंपाइलेशन के अंदर हमारा जो कमांड है वो चेंज हो जाएगा और एक ही कमांड हमें चलाना होगा इसमें। सो, इसलिए हम एक एस एस सेक्शन को हटा देते हैं। ओके, एंड ये कमांड भी हम रिमूव कर देते हैं। एंड नेक्स्ट हम अपना कंपाइलेशन वाले कमांड को कमांड्स वाले नोटपैड से कॉपी कर लेते हैं, जो हमारा कंपाइल का कमांड है। पेस्ट। ओके, सो ये कमांड हमारा बन गया। लेकिन यहाँ पे मैंने एक चीज़ बताई थी कि हम जब भी कंपाइलेशन कमांड रन करते हैं मैवन की तो वहीं से रन करते हैं जहाँ पे हमारा pom dot X M L रखा होता है। बट अगर अभी हम चेक करें कि इससे पहले मैंने कोई भी डी I R section या कोई भी डायरेक्टरी नहीं स्पेसिफाई की थी, तो ये मैवन देखते हैं कहाँ पे इंस्टॉल हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे एल एस करते हैं तो मैवन यही इंस्टॉल होना चाहिए, क्योंकि यहीं पे क्लोनिंग हो रही थी तो हमारी बाय डिफ़ॉल्ट इसी डायरेक्टरी पे सब कुछ हो रहा है। लेकिन जो हमारा कोड है और जो हमारा pom dot X M L है वो हमारा basically address book, address book main के अंदर हमारा जो है वो रखा हुआ है। ओके, सो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारी pom dot X M L रखी है, सोर्स रखा है। तो हमें ये पाथ पे बैठ के, और हम कह सकते हैं इस पाथ पे हमें सी डी करने के बाद देन हमारा pom dot X M L को यूज़ करते हुए मैवन कंपाइल कमांड चलेगा। इसीलिए हमें डी I R section डालना पड़ेगा, क्योंकि हर बार हम डायरेक्टरी को चेंज नहीं कर सकते। सो एक ही जगह पे बैठ के हम डायरेक्टरी को चेंज कैसे करते हैं वो मैंने आपको बताया था, हम यहाँ पे डी I R section डाल सकते हैं। सो सिंपली आपको करना क्या है, डी I R ले लीजिए एंड एंगल ब्रैकेट लगा के आपको सिंपली सिंगल कोट लगाना है और वो पाथ दे देना है। सो पाथ जो है वो मैंने कॉपी करके रख रखा है। सो, हम इस पाथ को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इस पाथ को ही अब हम अपनी डी I R section में पेस्ट कर देते हैं। करेक्ट। इसके बाद हमें एक कर्ली ब्रेस स्टार्ट करना पड़ता है और जब कर्ली ब्रेस स्टार्ट हुआ है तो हमें कर्ली ब्रेस को एंड भी करना पड़ेगा। सो, हम यहाँ पे इस कर्ली ब्रेस को एंड कर देते हैं। तो इसके थ्रू हमारा सैंपल एप्लीकेशन कंपाइलेशन वाला स्टेप भी डन हो गया है। सो, अभी क्या करेंगे, चेक करते हैं कि कंपाइलेशन होने पे क्या ये तीन स्टेजेस को एग्जीक्यूट करेगा। सो कॉन्फ़िगर सेक्शन में जाते हैं एंड अपना पुराने पाइपलाइन को सेलेक्ट करके पूरा का पूरा पाइपलाइन आप यहाँ से हटा सकते हैं एंड then paste कर सकते हैं। सो, अभी हमारे तीन स्टेजेस हो गए हैं, checkout, install Maven build tool and compile sample application. So अभी हम इसको क्या करेंगे, सेव कर देंगे। ओके, एग्जीक्यूट करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि अभी हमारा यहाँ पे केवल एस आर सी फोल्डर है। सो जैसे मैंने अपना प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जब भी हम M V N compile command use करते हैं तो आप यहाँ पे एक टारगेट फोल्डर देखेंगे एंड टारगेट फोल्डर के अंदर dependencies along with classes folder generate हो जाएगा, क्योंकि कंपाइलेशन में हमारा जो जावा कोड है वो डॉट क्लास फाइल्स जनरेट करता है। सो बेसिकली एक क्लास, क्लासेस फोल्डर जो है आपका वो जनरेट हो जाएगा। तो एग्जीक्यूट करते हैं पाइपलाइन को एंड चेक करते हैं क्या क्लासेस फोल्डर जनरेट होता है। सो, हमने बिल्ड एग्जीक्यूट कर दिया, third build is in progress and checkout is done, Maven tool installation is done and third one is the compile sample application, it is going on. So जैसा मैंने आपको बताया था कि मैवन जो होता है वो सबसे पहले ये चेक करता है कि आपकी लोकल जो मशीन है, जिस मशीन पे मैवन इंस्टॉल है, क्या आपके एप्लीकेशन कोड को कंपाइल करने के लिए सारे के सारे डिपेंडेंसीज उस पर अवेलेबल हैं या नहीं। अगर अवेलेबल होते हैं then it is okay, but अगर अवेलेबल नहीं है तो वो उसको रेपो सेंट्रल पे जाके उन डिपेंडेंस की डाउनलोड करता है और आपकी लोकल मशीन पे रखता है। इसलिए फर्स्ट टाइम ये प्रोसेस टाइम लेता है। सेकंड टाइम जब हम इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो इसको डिपेंडेंसीज लोकल मशीन पे ही मिल जाएंगी और ये प्रोसेस फास्ट होगा। सो, अभी आप करंटली अगर हम लॉग सेक्शन पे जाके चेक करें इसे तो वहाँ पे हमें ये शो करेगा कि ये डिपेंडेंसीज को डाउनलोड कर रहा है। तो आप देख रहे हैं it's downloading, downloading, downloading. So ये रेपो मैवन से जितनी भी डिपेंडेंसीज हैं उन सारी डिपेंडेंसीज को डाउनलोड कर रहा है जिसको भी इसे कंपाइलेशन के लिए ज़रूरत है। सो, अभी आपने देखा कि ये बिल्ड हमारा सक्सेस हो गया है एंड आपने यहाँ पे एक चीज़ और देखी कि compiling thirteen resources to var lib Jenkins workspace test address book, address book main target and classes folder के अंदर सारे डॉट क्लास फाइल से जनरेट कर रहा है। सो, अगर हम अभी इसको देखें, सो टारगेट फोल्डर जनरेट हो गया है एंड इस टारगेट फोल्डर के अंदर अगर हम जाके देखें, सो इस टारगेट फोल्डर के अंदर क्लासेस फोल्डर हमारा आ गया है। ठीक है, सो कंपाइलेशन पीस भी हमारा सक्सेसफुली डन हो गया। सो इट मीन्स हमारी तीन स्टेजेस जो हैं वो सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो गई हैं। नेक्स्ट हम जाते हैं, इसके बाद हमारा था टेस्ट करना था हमें सैंपल एप्लीकेशन को और पैकेज करना था। सो, इन तीनों के अंदर बिल्कुल सब चीज़ें सेम थी, जस्ट कमांड का डिफरेंस है M V N compile, M V N test and M V N package. So हम इन दो, पहले हम टेस्ट वाली स्टेज को भी क्रिएट कर लेते हैं एंड देखते हैं टेस्ट होने के बाद क्या होता है। सो, हम जाएंगे अपने नोटपैड पे, यहाँ पे बिल्कुल सेम स्टेज आपको कॉपी कर लेनी है, जस्ट दो ब्रेसेस छोड़ने हैं, कॉपी एंटर एंड then यहाँ पे आप अपनी स्टेज को पेस्ट कर दीजिए। ओके, सो अभी हमें कंपाइल को चेंज करके लिखना है टेस्ट सैंपल एप्लीकेशन एंड हमें बस कमांड को टेस्ट करना है। ओके, सो अभी हमारा कोड रेडी हो गया है फोर स्टेजेस के साथ। सो हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे, वापस अपने टेस्ट पे जाएंगे, कॉन्फ़िगर सेक्शन पे जाएंगे और इसमें से हम सारे के सारे कोड को सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। ओके, और अपना नया कोड पेस्ट कर देंगे। सो अभी हमारा क्या हो गया, चार स्टेजेस हो गई हैं, checkout, install, compilation and then test. इसको हम सेव कर देंगे और अभी हम क्या देखेंगे कि टारगेट फोल्डर के ऊपर जैसे हमारा क्लासेस फोल्डर जनरेट हुआ है, सो जब हम टेस्टिंग करते हैं तो उसके अंदर हमारी pom dot X M L के अंदर हमने देखा था कि श्योरफायर को हमने यूज़ किया था प्लगइन को। सो श्योरफायर हाइफन रिपोर्ट्स करके एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा, उसके अंदर हमारे सारे टेस्ट केस से रिलेटेड रिजल्ट्स जो होंगे वो पॉपुलेट हो जाते हैं। सो चेक करते हैं इसको बिल्ड करके। सो, मैंने आपको जैसे बताया था कि मैंने इसको एक एड्रेस बुक मैवन गूगल पे सर्च करके एक मुझे गिटहब का रिपोजिटरी मिला था, उस पे से मैंने इसको जो है मुझे बहुत अच्छा एग्जांपल लगा था तो मैंने वहाँ से इसको पिक किया था। बट उसके ऊपर मुझे टेस्ट केसेस नहीं दिख रहे थे, तो प्रीवियस कुछ वर्जन पहले उन्होंने टेस्ट केसेस रख रखे थे बट लेटेस्ट पे नहीं थे, इसलिए इसको मैंने अपने रिपोजिटरी पे प्लेस कर दिया ताकि मैं आपको टेस्ट केसेस शो कर सकूं। सो अभी आप देख रहे हैं टेस्ट सैंपल एप्लीकेशन भी कंप्लीट हो गया है और अगर हम फोल्डर पे जाके देखते हैं सो हमारा श्योरफायर हाइफन रिपोर्ट्स करके फोल्डर जनरेट हो गया। इसके अंदर हमारे सारे के सारे टेस्ट केसेस से रिलेटेड रिपोर्ट्स होते हैं। सो, हमारा ये स्टेज भी सक्सेसफुली डन हो गया है। लॉग सेक्शंस पे जाके देखते हैं कि टेस्ट केसेस कैसे शो कर रहा है, कि टेस्ट केसेस हमारे सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हुए हैं या नहीं। सो, हम यहाँ देख सकते हैं कि टेस्ट टोटल रन किए हैं इसने 23, फेलियर्स 0 हैं, एरर्स 0 हैं एंड स्किप 0 है। सो, ये पर्टिकुलर सेक्शन दिखाने के लिए ही मैंने इस कोड को अपने रेपो पे रखा था ताकि मैं टेस्ट केसेस भी शो कर सकूं कि टेस्ट केसेस किस तरीके से ये कोड पे एग्जीक्यूट करता है। सो, हमारा टेस्टिंग भी सक्सेसफुल हो गई है। नेक्स्ट इसके बाद हम जाएंगे अपने नोटपैड पे। और हमारा जो नेक्स्ट स्टेज था वो स्टेज था हमारा पैकेजिंग करने के लिए। सो, अभी हम इसमें सेम कॉपी कर लेंगे जो हमने किया था स्टेज को, लास्ट के दो ब्रेसेस छोड़ेंगे, कॉपी करेंगे एंड then हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ओके, एंड टेस्ट को रिप्लेस कर दीजिए आप सिंपली पैकेज से। So package sample application combined में हमारा जो मेनली कमांड में हमारा जो चेंज होगा वो हमारा होगा पैकेज लिखना, पैकेज। ओके, सो अभी हमारी एक नई स्टेज फॉर्म हो गई है एंड कॉपी करेंगे, सेम स्टेप्स, टेस्ट पे जाएंगे, कॉन्फ़िगर पे जाएंगे एंड इसके बाद सारे के सारे कोड को सेलेक्ट कर लेंगे एंड रिमूव कर देंगे। ओके, एंड नए कोड को पेस्ट कर देंगे। सो, अभी आप देख रहे हैं हमारी checkout code, install Maven tool, compilation, testing and packaging पांच स्टेजेस तैयार हो गई हैं। इन्हें सेव कर देंगे। एंड इसको बिल्ड करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर स्टेज में आपका वॉर फाइल जनरेट होगा। सो अभी आप देखेंगे एड्रेस बुक डॉट वॉर यहाँ टारगेट डायरेक्टरी पे जनरेट हो जाएगा। सो बिल्ड करते हैं एंड चेक करते हैं कि क्या हमारी नेक्स्ट स्टेज भी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो रही है या नहीं। सो स्टार्ट हो गया है, checkout successful, install Maven build tool is successful and compilation is successful. और आप देख सकते हैं कि पहले कंपाइलेशन ने एक मिनट लिया था, उसके बाद जो कंपाइलेशन है उसने फोर सेकेंड फाइव सेकेंड्स लिए हैं, क्योंकि उसको डिपेंडेंसीज लोकली अवेलेबल हो गई हैं, इसलिए उसने मेवन रेपोजिटरी से डाउनलोड नहीं करी है। टेस्टिंग भी हो गया है एंड पैकेजिंग को ये इस टाइम परफॉर्म कर रहा है। So let's wait, it will not take much time. Okay, so packaging भी हमारा जो है वो कंप्लीट हो गया है एंड अगर हम पैकेजिंग को जाके देखें तो वहाँ पे भी शो करता है कि इसने एड्रेस बुक डॉट वॉर को जनरेट किया है और टारगेट डायरेक्टरी पे प्लेस कर दिया। उसने बोला building war var lib Jenkins workspace test address book, address book main target and then address book dot war. Okay, so अगर अभी हम L S hyphen L R T H करते हैं, सो आपने देखा एड्रेस बुक डॉट वॉर हमारा जो है वो यहाँ पे जनरेट हो गया है। सो इस हिसाब से हमारे पैकेजिंग तक का पाइपलाइन बिल्कुल सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं जो हमारा नेक्स्ट स्टेज होता है, उस स्टेज के अंदर हमारा होता है क्या बोलते हैं, tomcat का प्री रिक्विजिट था। सो अभी हम क्या करेंगे, एक कमांड को कॉपी कर लेंगे स्टेज को और पेस्ट कर देंगे। सो हम ये वाला स्टेज ले लेते हैं क्योंकि हमें इसमें डायरेक्टरी पे सिट करके एग्जीक्यूट नहीं करना, इसलिए हम इसे कॉपी करेंगे, लास्ट के दो ब्रेसेस छोड़ेंगे एंड यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और स्टेज का नाम हमारा जो है वो tomcat प्री रिक्विजिट इंस्टॉलेशन है।
सो, हम यहाँ से लेंगे इस नाम को Tomcat prerequisite installation copy and then इस स्टेज को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। एंड इसके बाद हमारे जो कमांड है वो दो कमांड हैं, तो हमें ये कमांड रिमूव करने पड़ेंगे, बट एस एच सेक्शन को एज इट इज़ रख सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। एंड इसको भी एस एच सेक्शन को ऐसे ही रख सकते हैं क्योंकि हमें जस्ट कमांड पेस्ट करना है यहाँ पे। सो उसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं। कमांड हमारा जो था सूडो एप्ट अपडेट था, कॉपी कर लीजिए एंड पेस्ट कर लीजिए। एंड अगेन इसका सेकंड हमें क्या था, प्री रिक्विजिट। बेसिकली जब भी tomcat को आप इंस्टॉल करते हैं सो tomcat से पहले हमें जावा इंस्टॉलेशन उस मशीन पे होना ही होना चाहिए। सो ये बेसिकली इसकी प्री रिक्विजिट होती है, इसलिए ये स्टेज मैंने यहाँ पे डाला क्योंकि बिना इसके tomcat इंस्टॉल नहीं होगा। सो इसी के साथ हमारी tomcat प्री रिक्विजिट भी हो गई है। एंड अब हम अगली स्टेज को भी यहाँ बना लेते हैं जो हमारी इंस्टॉल अपाचे tomcat सर्वर है। So let's go to the next stage. Same आपको कॉपी करना है, दो ब्रेसेस को छोड़ना है। एंड देन आपको ये स्टेज यहाँ पे पेस्ट कर देनी है। ओके, सो अब इस स्टेज का नाम चेंज कर देते हैं पहले। तो स्टेज का नाम हमारा जो है वो है इंस्टॉल अपाचे tomcat सर्वर। इसको ले लेते हैं, पेस्ट कर देते हैं। ओके, अभी हमें काफ़ी सारे कमांड्स यहाँ पे लिखने हैं, सो हम I think six S H commands हमें एक साथ प्लेस करने पड़ेंगे। सो ऐसा करते हैं, पहले सिक्स एस एच ब्लॉक्स तैयार कर लेते हैं। दो हो गए, S H single quote, okay, S H single quote, okay, then S H single quote, okay, then S H single quote. Okay, so अभी हम एक एक करके कमांड पेस्ट करते हैं अपने। सो, पहला कमांड था हमारा इसके टार को डाउनलोड करने का, कॉपी करते हैं, सिंपली पेस्ट करना है आपको। ओके, ये गलत पेस्ट हो गया, हम्म, पेस्ट, ओके, एंड देन हम इसके सेकंड कमांड को पेस्ट कर लेते हैं जो इसको अनटार करने का था।
Paste. Okay, third command हमारा जो था वो ओनरशिप चेंज करने का था। ये यूज़र मैं इसी यूज़र को मैंने मशीन पे क्रिएट किया हुआ है, सो मैं इसी यूज़र के थ्रू ओनरशिप चेंज कर रहा हूँ इसकी। आप जिस भी यूज़र से बनाया आपको ओनरशिप उसी के अकॉर्डिंग चेंज करनी पड़ेगी। ओके, ओनरशिप भी हो गई। अभी इसके बाद हमें अपनी एडिटेड वाली tomcat यूज़र्स फाइल को मेन डायरेक्टरी पे रखना है जहाँ पे हमारी ओरिजिनल फाइल पड़ी है। ये भी हो गया। अभी हमें कॉन्टेक्स्ट डॉट एक्स एम एल के साथ भी यही करना है। सो कॉपी कर लीजिए इसको एंड देन पेस्ट कर दीजिए इधर। So this is also done. Now last command हमारी जो है वो हमारी कमांड थी पोर्ट चेंज करने की, क्योंकि मैंने बताया था कि हमारा जो है jenkins भी 8080 पे रन करता है बाय डिफ़ॉल्ट और tomcat भी 8080 पे रन करता है। सो एक ही पोर्ट पे दो एप्लीकेशन रन नहीं कर सकती, पोर्ट कॉन्फ्लिक्ट अकर हो जाएगा। इसीलिए मैंने इसके पोर्ट को 8081 चेंज कर दिया tomcat के। और अगर आपको मेरा लास्ट वीडियो देखा हो तो उसमें आपने देखा होगा मैंने एक सिंगल कोट डबल कोट की एक स्टोरी सी बोली थी कि दोनों सिंगल कोट्स वर्क नहीं करते। तो मेरे इस कमांड में आपने देखा सिंगल कोट है, सो हमें इंटरनल सिंगल कोट को डबल कोट से रिप्लेस करना पड़ेगा। ये कमांड हमारा तभी वर्क करता है। So this is also done. So हमारा एक और स्टेज तैयार हो गया इंस्टॉल अपाचे tomcat सर्वर का। अभी हमें एप्लीकेशन को डिप्लॉय करना है। सो हम क्या करेंगे, एक स्टेज को कॉपी कर लेंगे। सो छोटा सा ये वाला स्टेज ही ले लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं। दो ब्रेसेस को हम छोड़ेंगे, ओके, एंड यहाँ पे हम अपनी स्टेज को पेस्ट कर देंगे। ओके, यहाँ पे हमें स्टेज का नाम चेंज करना पड़ेगा। स्टेज का नाम क्या था हमारा, ये था deploy sample application to Tomcat server, ठीक है। सो यही हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे। अभी स्टेप्स में हमें दो स्टेप्स की ज़रूरत पड़ेगी और आई थिंक एक स्टेप की ज़रूरत पड़ेगी। सो चेक कर लेते हैं। हाँ, हमें दो स्टेप्स की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो tomcat पे application deployment and then Tomcat server को स्टार्ट करना होगा। सो पहला कमांड यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। इस कमांड में कोई भी सिंगल कोट डबल कोट नहीं है। Okay, control C, copy and इसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं फर्स्ट कमांड को paste. Okay, this is done. Second command हमारा जो है उसके अंदर हमें एक सिंगल कोट यहाँ पे मेंशन है नहीं बट इसमें था। सो, ये कमांड बेसिकली जो था ये ऐसा था, single quote and then single quote. So हमें क्या करना है, इस कमांड को एज इट इज़ अभी कॉपी करना है एंड अपने नोटपैड में पेस्ट कर देना है। और क्योंकि बाहर ऑलरेडी सिंगल कोट्स लगे हुए हैं, इसलिए हमें इस सिंगल कोट को डबल कोट से रिप्लेस करना पड़ेगा ताकि ये सही से वर्क कर सके। ओके, सो अभी हमारी पाइपलाइन पूरी की पूरी as it is same pipeline हो गई है जो हमने अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर डिप्लॉय में यूज़ करी थी। सो हम इस पूरी पाइपलाइन को यहाँ से कॉपी कर लेंगे एंड देन टेस्ट पे जाएंगे, हम कॉन्फ़िगर पे जाएंगे, वहाँ से ओल्ड पाइपलाइन को सेलेक्ट करके रिमूव कर देंगे। सो पूरी सेलेक्ट कर लीजिए, हटा दीजिए एंड देन पेस्ट कर दीजिए। सो, अभी हमारी ये कंप्लीट पाइपलाइन पूरी की पूरी हमने यहाँ पेस्ट कर दी है एंड इसको सेव कर देते हैं एंड देन बिल्ड करके देखते हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली हमारे इतने स्टेप्स तो सक्सेसफुली कंप्लीट होंगे, बट न्यू स्टेप्स जो हैं वो फेल करेंगे, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बोला था कि jenkins हमारा जब भी tomcat को इंस्टॉल करने के लिए या फिर सूडो अपडेट कमांड्स को रन करता है तो उसके लिए पासवर्ड की नीड होती है उसको। सो, हमें एक एंट्री करनी पड़ेगी जिसके थ्रू हमारा jenkins को पासवर्ड की आस्क नहीं होगी और jenkins कमांड्स को एग्जीक्यूट कर पाएगा। सो, अभी आप देखेंगे फेल कर जाएगा। सो, वेट करते हैं। यस, सो ये हमारा फेल कर गया। एंड ये जैसा मैंने बताया था, अगर एक स्टेज फेल होती है तो उसके बाद जितनी भी सब्सिक्वेंट स्टेजेस होती हैं वो सारी स्टेजेस फेल हो जाती हैं। सो अभी हम अपनी बॉक्स पे जाते हैं, यहाँ पे हमें थोड़ी सी सेटिंग करनी होगी, हमें सूडोर्स फाइल को एडिट करना होता है। सो पहले हम उसको परमिशन दे देते हैं कि कोई भी उसको रीड कर सकता हो ईटीसी में सूडोर्स को। ओके, एंड अभी हम इसको एडिट करते हैं फाइल को और अपने jenkins को नो पासवर्ड की एंट्री इसके अंदर डाल देंगे। ओके, सो हमें अलाउ कर रहा है क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे रीड ओनली फाइल नहीं आ रहा। सो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंसर्ट मोड में जाएंगे। ओके, एंड यहाँ पे हम jenkins को ऑल इक्वल्स टू ब्रैकेट में all and then space and then no pass W D colon all. Okay, so ये एंट्री हम करेंगे, इसके थ्रू हमसे पासवर्ड की नीड नहीं होगी। So Jenkins all equals to all, no pass W D colon all. Okay, अभी हम इसको सेव कर देंगे। ओके, सो ये मुझे कैसे पता लगा कि ये पासवर्ड की वजह से फेल हुआ था, तो मैं आपको लॉग्स में इसको शो कर देता हूँ। अगर आप कंसोल आउटपुट पे जाते हैं एंड लास्ट में आप जाएंगे, सो देखा आपने यहाँ पे बोला terminal is required to read the password, either use the hyphen S option to read the standard input और configure an ask pass helper. So इसका जो टर्न और work around you can say, मैंने उसका वर्क अराउंड ढूंढा था और इस एंट्री के थ्रू, अ, ये एरर हमारा रिजॉल्व हो जाता है। सो बिल्ड करके देखते हैं कि क्या हमारा एरर इस एंट्री से रिजॉल्व हो गया। Most probably it should be resolved, but let's check. Okay, so checkout is done, installation Maven is done, compilation यहाँ तक तो हमारा सक्सेसफुल हो ही गया था। इसके बाद टेस्टिंग एंड पैकेजिंग भी सक्सेसफुल हो गई थी। मेनली हमें देखना है कि Tomcat prerequisite installation along with, uh, Tomcat server installation and then deployment of application successful हुआ है या, या नहीं। सो वेट करते हैं, ये बहुत फास्ट होगा, कुछ सेकंड्स ही लेगा। Okay, prerequisite now worked successfully and it is now installing Tomcat server, that is also done along with deployment is also done. Okay, so now हम चेक करते हैं कि हमारा tomcat सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है नहीं। सो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपली हमें ये पब्लिक आईपी आप ले सकते हैं एंड देन एक नए ब्राउज़र के अंदर इसी आईपी को आप पोर्ट नंबर 8081 से ओपन करके देखिए। सो यस, tomcat हमारा सक्सेसफुल इंस्टॉल हो गया है। हम मैनेजर ऐप पे जाएंगे, क्रेडेंशियल पूछेगा। ये क्रेडेंशियल वही हैं, अ, जो मैंने अपनी tomcat हाइफन यूजर्स फाइल के अंदर लिखे थे। सो हम उसी से ही इसमें लॉगिन करेंगे। ओके, ओके, तो आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुली अलाउ कर दिया है इसने हमें लॉगिन करना और हमारी एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पे पड़ी हुई है एड्रेस बुक नाम से। सो सक्सेसफुली हमारी एप्लीकेशन भी एक्सेस हो गई है। सो एप्लीकेशन की वर्किंग मैंने लास्ट टाइम भी बताई थी, जस्ट कुछ नहीं, यहाँ पे कोई भी फर्स्ट नाम आप दे सकते हैं एंड लास्ट नेम दे सकते हैं एंड देन फ़ोन, कुछ भी नंबर आप यहाँ दे सकते हैं arbitrary, there is no issue. Email आप ऑल्सो कोई भी ईमेल एड्रेस यहाँ दे सकते हैं, कोई चेकिंग यहाँ पे प्रोवाइड नहीं की गई है because it is just a sample application. And आप कोई भी डेट दे सकते हैं एंड देन सेव करेंगे। सो आप देख रहे हैं कि आपका जो भी नाम एंड जितना भी डेटा था वो सब टॉप पे पॉपुलेट हो गया है। सो बेसिकली इस एप्लीकेशन की वर्किंग यही होती है। सो गाइज, आपने देखा कि हमने किस तरीके से अपनी कंप्लीट एप्लीकेशन को बिल्ड किया फ्रॉम अ सैम्पल कोड जो हमें अवेलेबल था। और जब हम इस पाइपलाइन को पूरा शुरू से एंड तक देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ये कितनी कॉम्प्लेक्स है, बट इसको क्रिएट करना बहुत आसान है। सो, मैंने आपको एक सैम्पल कोड को बिल्ड करके एंड देन डिप्लॉय करके दिखाया। तो इसी तरीके से आप कोई भी पाइपलाइन क्रिएट कर सकते हैं, जस्ट आपके पास लाइनक्स से रिलेटेड ये कमांड्स होने चाहिए एंड आपको पता चल गया है कि अब स्टेजेस के अंदर स्टेज होते हैं एंड देन उसके अंदर स्टेप्स होते हैं। सो जस्ट आपको एसएच करके ये कमांड्स प्लेस करने हैं एंड आपकी पाइपलाइन सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगी। So guys, uh, by this, uh, we are done with today's video. So I hope you liked it. So please like this video and subscribe to my channel. And, uh, I will see you in my next video.